हर हर महादेव दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Shashi's Tadka Kitchen में। क्या आप भी मार्केट जैसा अमावट खाना चाहते हैं? बिल्कुल पतला और ट्रांसपेरेंट, ना टूटेगा ना बिखरेगा, ना ही आपका ये फटेगा। परफेक्ट तरीके से मैं आप सभी को दो तरीके से बनाना सिखाऊँगी। दोनों फ्लेवर बहुत ही मज़े की बनेगी, बिल्कुल मार्केट जैसा बनने वाला है। तो चलिए फिर ये आसान सी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं, अमावट यानी आम पापड़। तो चलिए फिर चलते हैं, शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले यहाँ पर एक केजी मैंने लिया है आम। आम पापड़ बनाने के लिए बिल्कुल पके हुए आम हमें चाहिए, तो एक आम इसमें से दशहरी है और बाकी दो आम है चौसा। सबसे पहले आम को अच्छे से धो लेना है, उसके बाद ऊपर का ये टॉप वाला पार्ट हमें निकाल देना है और इसका हमें निकालना है सारा पल्प। तो एक किसी बर्तन में इसका सारा पल्प निकाल करके इकट्ठा कर लेना है। दशहरी आम जो है खट्टा मीठा है और चौसा आम काफ़ी मीठा है। अमावट हमारे देहाती भाषा में बोला जाता है, आपके यहाँ आम पापड़ बोला जाता है या जो भी बोला जाता हो आप इसको बोल सकते हैं। हमारे यहाँ वैसे देहाती भाषा में इसको अमावट ही बोलते हैं। इस रेसिपी को देख करके बचपन की यादें ताज़ा हो गई। आज हम लोग बचपन में बहुत इस चीज़ को खाया करते थे, यानी कभी दुकान पे से लेकर के खाया करते थे या अगर घर पर आम है तो मेरी दादी चाची लोग बनाया करती थी और धूप में खूब अच्छे से सुखाया जाता था इसको और ये खाने लायक तैयार हो जाता था। तो कहने का मतलब वो समय आज मुझे याद आ गया कि कैसे हम लोग बचपन में अमावट खाते थे खूब सारे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको सारा पल्प निकाल करके आम का ग्राइंड कर लिया है। उसके बाद एक कढ़ाई ले लिया है, उसमें तीन बड़ा चम्मच मैंने इस पल्प में डाल दिया है चीनी। चीनी डाल करके खूब अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है पहले, उसके बाद हम चलेंगे गैस की तरफ। तो गैस ऑन करके हाई फ्लेम पर शुरुआत के चार से पाँच मिनट इसको पकाना होता है। जैसे ही ये उबाल आने लगे, यानी इस <laughs> मेरे कहने का मतलब कि जैसे ही ये खदकने लगे वैसे ही गैस का फ्लेम लो कर दीजिए और लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट के लिए तकरीबन इसको और पका लीजिए। तो देखिए जैसे ही चीनी इसकी घुल गई है और ये थोड़ा सा मतलब उबलने के स्टेज पर आ गया है, तो इसमें आधा नींबू ले लिया है मैंने, बीज हटा देना है और इसका सारा रस इसमें निचोड़ देना है। तो नींबू का रस डालने के बाद देखिए ये उबलना स्टार्ट हो गया है। अब लगातार चलाते हुए इसको हमें पकाना है। तो पाँच से छः मिनट इसको देखिए पका लेने के बाद कुछ इस तरीके से आप पौने को करिए और लास्ट ड्रॉप जो है कुछ देर बाद गिरे तो समझिए ये पक गया है। बस इतना ही देखना होता है, इसको पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और इस तरीके से देखिए पौने पर हमारी अच्छी सी आम की कोटिंग होनी चाहिए, ये भी एक पहचान है इसको बनाने का। तो देखिए पौने पर खूब अच्छे से कोटिंग हो रही है, यानी कवर हो जा रहा है। और लास्ट ड्रॉप जो है कुछ सेकेंड बाद गिर रहा है। तो ये परफेक्ट पक गया है, इससे ज़्यादा हमें इसको पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना ही हमें पकाना है। एक तो आप लास्ट ड्रॉप देख सकते हैं और दूसरा पौने पर इस तरीके से इसकी अच्छी सी कोटिंग हो तब ये समझिए पक गया है। इसके देखने का यही तरीका है। गैस का फ्लेम बंद कर देना है और नीचे उतार लेना है और इसको ठंडा नहीं करना है, जब ये गर्म रहे तभी हमें थाली में फैलाना होता है। तो देखिए दो थाली यहाँ पर मैंने इसको सुखाने के लिए लिया है और इसमें अच्छे से पहले ऑयल ग्रीस कर लेना है। घी या तेल आप कुछ भी लगा सकते हैं, बस सरसों का तेल मत लगाइएगा क्योंकि सरसों के तेल में थोड़ा सा कड़वापन होता है तो वो आपके अमावट का फ्लेवर ख़राब कर सकता है, इसलिए सरसों का तेल मत लगाइएगा। अब जो बड़ी वाली थाली है उसमें मैं पतला इस तरीके से सिंपल फ्लेवर का बना रही हूँ, तो उसको ऐसे ही फैला लूँगी। तो पौने से खूब अच्छे से इसको फैला लेना है और थोड़ा सा थाली को टैप कर देना है ताकि ये इक्वली बराबर से फैल जाए थाली में। इसको साइड में रखते हैं। चलिए दूसरे फ्लेवर का अब बना लेते हैं। तो दूसरे फ्लेवर का हम चटपटा फ्लेवर बना रहे हैं, तो इसके लिए मैंने काला नमक डाल दिया है आधा छोटा चम्मच और आधा छोटा चम्मच के जितना ही मैंने इसमें चाट मसाला डाल दिया है और यहाँ आधा छोटा चम्मच ही मैंने इसमें डाला है देगी मिर्च। आप चाहें तो इसमें काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं, जीरा का पाउडर भी डाल सकते हैं, जैसा आपको फ्लेवर खाना पसंद हो उस हिसाब से इसको चटपटा आप बना सकते हैं। तो देखिए ये सब चीज़ें डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने और थाली में इसको भी फैला दिया है और थोड़ा सा मैं इसको थपथपा दूंगी ताकि ये बराबर से फैल जाए। अब इसको दो से तीन दिन का धूप लगा देना है। आप पंखे की हवा में अगर इसको सुखाएंगे तो तीन से चार दिन का समय लग सकता है, या आप धूप में अगर इसको सुखाएंगे तो एक से दो दिन में आराम से ये सूख जाता है। तो दो दिन बाद देखिए ये अच्छे से सूख गया है और किनारों को थोड़ा सा मैं चक्कू से छुड़ा लूँगी ताकि ये बराबर से छूट जाए। बस अब कुछ नहीं करना है, किनारों को छुड़ा लीजिए और आराम से इसको आहिस्ते से इस तरीके से खींचते हुए निकाल लीजिए। और आप सब देख सकते हैं ना ही ये बिखरा है, ना ही टूटा है और ना ही कहीं से क्रैक हुआ है। बिल्कुल बराबर आम पापड़ हमारा बन करके तैयार हुआ है, बिल्कुल मार्केट जैसा आप कह सकते हैं। और आप सब देख सकते हैं इसमें से उंगलियाँ साफ़ नज़र आ रही हैं, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट बन करके तैयार हुआ है आम पापड़ हमारा। तो आप भी इस तरीके से बिल्कुल ट्रांसपेरेंट आम पापड़ घर पर बना करके तैयार कर सकते हैं। पंखे की हवा में या फिर धूप में अच्छे से सुखा लीजिए और पूरे साल भर इस आम पापड़ को आप एंजॉय कर सकते हैं फ्रिज में रख करके। फ्रिज में इसके पीसेस काट लीजिए और किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर करके पूरे साल भर एंजॉय कर सकते हैं। ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। और देखिए जो मैंने छोटी वाली थाली में फैलाया था चटपटा फ्लेवर का यानी मसाले फ्लेवर का, तो वो भी आसानी से बिल्कुल निकल गया है। ये थोड़ा सा मोटा मैंने फैलाया था, फिर भी देखिए ये भी एकदम बिल्कुल बराबर आम पापड़ बन करके तैयार हुआ है। ना ही ये बिखरा है, ना ही ये टूटा है, बिल्कुल बराबर ये परफेक्ट हमारा आम पापड़ चटपटा फ्लेवर का यानी मसाला फ्लेवर का बन करके तैयार हुआ है। तो बस किनारों को आप थोड़ा थोड़ा काट करके निकाल दीजिए साइडों को और इस तरीके से आप चौकोर पीस में काट सकते हैं। तो चारों तरफ़ से किनारों को थोड़ा थोड़ा निकाल लीजिए और चौकोर शेप में आप काट लीजिए। तो जो किनारे के निकले हैं तो इस तरीके से आप रोल करके रख सकते हैं। तो इस तरीके से आप रोल कर दीजिए, ये भी देखने में अच्छे लगते हैं। तो इस तरीके से रोल कर लीजिए और जो बीच का हिस्सा है उसे चौकोर शेप में काट लीजिए इस तरीके से। तो ये देखिए कट करके तैयार हो गया है। और हाथ में भी आप सबको उठा करके दिखा दे रही हूँ। परफेक्ट ये बन करके तैयार हुआ है, न ज़्यादा मोटा है और न ज़्यादा ही पतला है। तो दोस्तों है ना बिल्कुल मार्केट जैसा आम पापड़ हमारा बन करके, आप इसको पूरे साल भर रख करके एंजॉय कर सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो दोस्तों आज की रेसिपी कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।